चैप्टर वन ह्यूमन कम्युनिकेशन और डिजिटल कम्युनिकेशन। पिछले दस सालों में आपने नोटिस किया होगा कि लोगों के अंदर कन्वर्सेशन के तरीके में काफ़ी ज़्यादा बदलाव आया है। अगर आपने भी अपने रिलेशनशिप में बदलाव को नोटिस किया है तो इसी के साथ ही साथ अगर आपको जानना है कि इसके पीछे का रीज़न क्या है और इसे ठीक कैसे किया जा सकता है तो फिर ये समरी आपकी काफ़ी ज़्यादा मदद करेगी। अगर आप अपने किसी दोस्त से काफ़ी समय के बाद किसी कैफ़े में मिलते हैं, वहाँ आपका प्लान है कि आप लोग कॉफ़ी पियेंगे और काफ़ी सारी बातें करेंगे। लेकिन आपने नोटिस किया कि आपके दोस्त ने कुछ देर बाद ही अपनी जेब से फ़ोन निकाल लिया और उसी फ़ोन में लग गया। क्या आपको इस हरकत पे गुस्सा आएगा? क्या आपको इस हरकत पे गुस्सा करना चाहिए? चैप्टर टू, सॉलिट्यूड और रिफ्लेक्शन हेल्दी दिमाग के लिए ज़रूरी है। आखिरी बार आपको खुद से नाराज़गी का एहसास कब हुआ था? कब आपको ऐसा लगा था कि लाइफ में कुछ खास नहीं रखा है? बहुत पुरानी बात नहीं रही होगी। क्यों हमें ज़्यादातर ऐसी फीलिंग आती है? ऐसा इसीलिए होता है क्योंकि हमें एकांत या फिर यूँ कहें कि सॉलिट्यूड का मतलब नहीं मालूम है। भले ही दिन भर हम अपने मोबाइल में लगे रहते हों, ऐसा भी हो सकता है कि आप अकेले ही इंटरनेट की सर्फिंग करते हों, लेकिन दिन भर मोबाइल या फिर लैपटॉप में अकेले लगे रहने का मतलब ये नहीं है कि आप एकांत या फिर सॉलिट्यूड में हैं। चैप्टर थ्री, पेरेंट्स भी फ़ोन पर बिज़ी हो चुके हैं। पेरेंट्स बच्चों की छोटी छोटी हरकतों में रिएक्ट कैसे करते हैं, ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि बच्चे उसी रिएक्शन से बहुत कुछ सीखते हैं। न्यूरोसाइंटिस्ट निकोलस कार ने ब्रेन के बारे में कहा है कि हमारा दिमाग वैसा ही बन जाता है जैसा हम उसे बनाना चाहते हैं। इस बात की ज़्यादा संभावना तब होती है जब हम बच्चे रहते हैं। इसीलिए ज़्यादातर देखा गया है कि जिन बच्चों के माता-पिता ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं, उनके बच्चे बहुत सी अच्छी आदतें कभी नहीं सीख पाते हैं। चैप्टर फोर, सोशल मीडिया ने दोस्ती के नए नियम बना दिए हैं। क्या आपको याद है कि आखिरी बार कब आपने बोरियत की वजह से सोशल मीडिया पर लॉगिन किया था? दूसरों से कनेक्ट होने से हमें खुशी मिलती है, लेकिन सोशल मीडिया पर लॉगिन करना उससे बढ़कर कुछ और भी है। सोशल मीडिया ने लोगों को ये फ़ायदा पहुंचाया है कि अब वो बिना मिले भी दूसरों से बात कर सकते हैं, या तो यूँ कहें कि अब लोग एक दूसरे से मिलना चाहते ही नहीं हैं। इसको और बेहतर तरीके से जानने के लिए लेखिका ने कुछ लोगों से बात करने का फैसला किया। उन्होंने हाई स्कूल की लड़कियों से बात की, उनसे उन्हें पता चला कि सोशल मीडिया पर तुरंत मैसेज का जवाब पाकर उन सबको सुकून मिलता है। इसी के साथ लेखिका ने यह भी ऑब्जर्व किया कि नई जनरेशन मिलकर बात नहीं करना चाहती है, उसे सोशल मीडिया पर अपना एडिटेड रूप ही अच्छा लगता है, उसे फिल्टर के साथ सुंदर बनकर चैटिंग करना पसंद है।
चैप्टर फाइव क्या हम डिजिटल चीज़ों को अवॉइड नहीं कर सकते हैं? आप किसी लेक्चर में बैठे हुए हैं, वहाँ पर आपका मन नहीं लग रहा है, फिर आपने सोचा कि क्यों ना फ़ोन चलाकर देखते हैं कि दुनिया में क्या चल रहा है। क्या ये मल्टीटास्किंग सही है? अगर आप इसे मल्टीटास्किंग मानते हैं तो फिर ऑथर आपको बता देना चाहती हैं कि ऐसा करने से आपके दिमाग के पुर्जे हिल सकते हैं। मतलब साफ़ है कि इस तरह की हरकतों से इंसान की परफॉर्मेंस में असर पड़ता है। लोगों की गलतफहमी है कि मल्टीटास्किंग अच्छी चीज़ होती है, लेकिन आपको बता दें कि इंसानी दिमाग एक समय में केवल एक ही चीज़ में फोकस कर सकता है। अगर हम उसे मल्टीटास्किंग करने को बोलते हैं तो इसका मतलब साफ़ है कि हम उसके ऊपर प्रेशर डाल रहे हैं। चैप्टर सिक्स डिजिटल मीडिया के चैलेंजेस को हमें फेस करना सीखना चाहिए। आपकी लास्ट हॉलिडे कब हुई थी? क्या उस हॉलिडे के लिए आपने अपने लैपटॉप को छोड़ दिया था? क्या आपने ऐसा होटल लिया था जहाँ पर इंटरनेट नहीं था? क्या आपने अपने फ़ोन से दूरी बनाने की कोशिश की थी? क्या आपने ऊपर बताई गई किसी भी बात को फॉलो किया था? नहीं किया था? आप करेंगे भी कैसे? अब तक आप डिजिटल वर्ल्ड के गुलाम बन चुके हैं। लेकिन अगर आप ये सब करते हैं तो फिर आपको रियल हॉलिडे का मतलब भी समझ में आ जाएगा। तब आपको ये पता चलेगा कि ज़िंदगी में चैन की सांस लेना किस चिड़िया का नाम है। कुल मिलाकर डिजिटल डिवाइस बहुत उपयोगी हैं, लेकिन हमें उन्हें यूज़ करना सीखना पड़ेगा। हमें ये ध्यान देना पड़ेगा कि उनकी वजह से कहीं हमारी क्रिएटिविटी तो कम नहीं हो रही है। हमें लाइफ टाइम अपनी क्रिएटिविटी के ऊपर काम करते रहना चाहिए। क्या करें? आप जो कुछ भी कर रहे हैं, भले ही आप प्यार कर रहे हों या फिर किताब पढ़ रहे हों, अपना फोकस बस उस एक चीज़ में लगाने की कोशिश करिए। अपनी लाइफ से डिस्ट्रैक्शन को हटाकर बाहर फेंक दीजिए।